bangladesh की प्रधानमंत्री रही sheikh hasina को सत्ता छोड़ने पर मजबूर होना पड़ा। उन्होंने भारत में अस्थायी तौर पर शरण ली है। वो किसी और देश जाना चाहती हैं। तो वहीं sheikh hasina के भारत में रुकने को लेकर बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी ने अब अपना रिएक्शन जारी कर दिया है। बीएनपी ने कहा कि sheikh hasina के ढाका से चले जाने के बाद भारत में जिस तरीके से उनकी मेजबानी की गई, वो चिंता को बढ़ाने वाला है। पार्टी ने कहा कि जिस तरह भारत फिर से हसीना की सत्ता में वापस चाहता है, तो इसके लिए उनको समर्थन कर रहा है, ये ठीक नहीं है। वहीं बीएनपी के वरिष्ठ नेता और पूर्व मंत्री खानकर ने कहा कि वो द्विपक्षीय संबंधों में एक नया अध्याय शुरू करने का सही समय है। हुसैन ने bangladesh में अंतरिम सरकार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बधाई संदेश का स्वागत किया है और उम्मीद जताई है कि भारत सरकार अब आवामी लीग और साथ ही sheikh hasina को समर्थन देना जारी नहीं रखेगा। वहीं बीएनपी के उपाध्यक्ष अब्दुल अवम मिंटू ने भी कुछ इसी तरह की राय देते हुए कहा कि वो काफी अच्छा होता अगर हसीना भारत नहीं भागती। उन्होंने कहा कि हम भारत के साथ में काफी अच्छे संबंध चाहते हैं। bangladesh और इसके लोग भारत को दोस्त की तरह मानते हैं। हुसैन ने कहा कि इंटरनेशनल कानून के मुताबिक भारत की मर्जी है कि वो जिसको चाहे उसे अपने देश में शरण दे सकता है। हुसैन ने कहा कि sheikh hasina का भारत में शरण लेना बिल्कुल ही स्वाभाविक लगता है। इतना ही नहीं, उन्होंने इस बात को उदाहरण के जरिए भी समझाया है। उन्होंने कहा कि अगर मैं आपको पसंद करता हूं, अगर कोई दूसरा शख्स आपका समर्थन कर रहा है तो वो बात तो स्वाभाविक ही है कि वो शख्स मुझे पसंद नहीं आएगा। लेकिन एक तथ्य ये भी है कि भारत bangladesh के बीच अच्छे संबंध हैं, चाहे आवामी लीग सत्ता में रही हो या sheikh hasina रही हो। उन्होंने कहा कि बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी सत्ता में थी तो मैं bangladesh सरकार में मंत्री था। हमने देखा कि दोनों देशों के बीच शानदार संबंध हैं। तो वहीं आपको बता दें कि bangladesh की सत्ता से sheikh hasina की विदाई के बाद अब नई सरकार को लेकर बातचीत का दौर जारी है। तो वहीं bangladesh में एक अंतरिम सरकार है जिसकी कमान मोहम्मद यूनुस के हाथों में सौंपी गई है। चुनावों के बाद bangladesh में बीएनपी के सत्ता में आने की उम्मीद बताई जा रही है। तो ऐसे में सवाल उठता है कि क्या sheikh hasina और भारत की कट्टर विरोधी पूर्व पीएम खालिदा जिया फिर से bangladesh का नेतृत्व करेंगी? तो वहीं आलमगीर ने मोहम्मद यूनुस के नेतृत्व वाली सरकार का स्वागत किया है और कहा कि उनकी माइक्रो क्रेडिट नीतियों से देश को लाभ जरूर मिलेगा। साथ ही कहा कि वो देश का नेतृत्व करने के लिए एक सक्षम व्यक्ति हैं। उन्होंने bangladesh की मौजूदा स्थिति पर बात की और आशा व्यक्त की है कि स्थिति सामान्य जल्द हो जाएंगी। हिंदुओं पर हमला की चिंता करते हुए उन्होंने कहा कि हिंसा में हिंदुओं को टारगेट नहीं किया गया है, बल्कि आवामी लीग ने नेताओं के आवासों पर हमला किया है और इस पर नियंत्रण पा लिया गया है।
हालांकि अंतरिम पीएम यानी मोहम्मद यूनुस ने हिंदुओं पर हमलों की बात कबूल ली है। साथ ही भारत ने इस पर चिंता भी जताई है।
न्यूज नेशन अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस QR code को स्कैन करें।